Friends, welcome to my channel Control Panel Ideas. I am Pramod Pariyar. My topic is transformer questions and answers part one. तो दोस्तों, हम आपके लिए एक नए टॉपिक पर जानकारी लेकर आए हैं कि ट्रांसफार्मर पार्ट वन के ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस और आंसर के बारे में आपको हम जानकारी देंगे। और हमारे जो आईटीआई फ्रेंड्स हैं या टेक्निकल साथी लोग हैं, उनसे मैं ये बोलूँगा कि अगर हमारा चैनल SUBSCRIBE ना किया हो तो प्लीज़ SUBSCRIBE कर लें और बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें, जिससे आने वाला हर वीडियो आप तक पहुँचता रहे समय पर। तो दोस्तों चलिए हम शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन, ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? A AC, B DC, C AC और डीसी दोनों पर, डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर आने वाला है ये A, AC. Second question next, output voltage के आधार पर ट्रांसफार्मर कितने प्रकार के होते हैं? A step up transformer, B step down transformer, C A और B both, D none of these. तो इसमें आपका आंसर आने वाला है वोल्टेज के आधार पर ये ट्रांसफार्मर दो प्रकार के होते हैं। इसमें आंसर है आपका C, A and B both. Next question, come voltage को अधिक वोल्टेज में बदलने वाले ट्रांसफार्मर कहलाता है? A step up transformer, B step down transformer, C A और बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। तो कम वोल्टेज से अधिक वोल्टेज में बदलने वाला ट्रांसफार्मर कहलाएगा वो दोस्तों स्टेप अप ट्रांसफार्मर। इसमें आपका आंसर ए आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिक वोल्टेज को कम वोल्टेज में बदलने वाले ट्रांसफार्मर को कहते हैं? A step up transformer, B step down transformer, C A और बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका इसमें आंसर आने वाला है B, step down transformer. Next question, transformer का कोर किस पदार्थ का बना होता है? A copper, B aluminium, C लोहा, डी सिलिकॉन स्टील। तो इसमें आपका आंसर आने वाला है डी, सिलिकॉन स्टील का दोस्तों बना होता है। जो लेमिनेशन कोर होता है वो सिलिकॉन स्टील का बना हुआ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सामान्यतः ट्रांसफार्मर की दक्षता एफिशिएंसी कितनी होती है? ए 25 से 30 परसेंट, बी 50 से 60 परसेंट, सी 70 से 80 परसेंट, डी 95 से 98 परसेंट। तो आपका आंसर इसमें आने वाला है डी, 95 से 98 परसेंट।
नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्रांसफार्मर के अधिकतम ओवरहीट का क्या कारण हो सकता है? उच्च परिवेश तापमान, बी निम्न वोल्टेज, सी अत्यधिक भार ओवरलोड, डी निम्न भार। तो इसमें आपका आंसर आने वाला है दोस्तों सी, अत्यधिक भार ओवरलोड। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन ट्रांसफार्मर के भाग है? A welding, B core, C terminal, D इनमें से सभी। तो इसमें आपका आंसर आने वाला है B core. Next question, ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग निम्न में से किस पर की जाती है? A tank, B weeder, C core, D मुख्य बॉडी। तो इसमें आपका आंसर आने वाला है C core. Next question, ट्रांसफार्मर में लोड से जुड़ी हुई वाइंडिंग होती है? A primary, B secondary, C A और बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका आंसर आने वाला है बी सेकेंडरी वाइंडिंग। तो दोस्तों यह हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक subscribe शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you for watching my video. Please subscribe my channel. Thank you.